दुर्भागी ओपूल मरा हमने पिछले एक हवते से लेकर ऋिखित में भी इनसे परमिशन लेने की कोशिश ची बरवली मैं परसनली मिला एनके पिया साब से भी मिला हूँ में लेकिन आज हमने कोशिश की थी कि सबी जिलों से जितना में हमारा कर्या कारणी है और इसके लावा जितना भी हमारा जो अपना कर्मचारी वर्ग है एक बड़े डिसिप्लेंट मोड में हम आए कि इनसे अपनी बात को रखें लेकिन ये आपके सामना सारा इंसिडेंस हुआ सीम साब आए कि अब तो आँके खोलो सरकार ये कोई आज का हमारा इनको बताने का प्रयास नहीं था ये पिछले 24 सालों से हमने यही स्लोगन हमने इनको बताया था सरकार को कि अब तो आँके खोलो सरकार इसके पीछे मुनशा क्या है ये जानने का ना प्रयास पहले की सरकार ने किया वर्तमान सरकार ने थोड़ी सी कोशिश भी की लेकिन कॉन्क्लूजन जिस बात पर बनके निकला था एक ड्राफ्ट जो यहां सम्मिट हुआ वो 23 जून को ड्राफ्ट सम्मिट होने के बावजूर्दी आज 10 अगस्त हो गई डेड़ महिने में वो मातर फाइनस डिपार्टमेंट या हमारा प्रिंसिपल सेकरेटी हेल्थ के डिपार्टमेंट में ही चक्कर खाता गया और वही चीज इनको बताने के लिए ये आँखे खोलो सरकार यही एक बिल्कुल संक्षेप सा एक मैसेज था जिसमें क्लीर डेफिनेशन इसमें हमने कोशिश की इनको बताने दिए अब इसको ये किस दृष्टी से देखते हैं लेकिन अगर हमारे पार्ट से इसको देखें तो ये बड़े अच्छे से समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा एक्स्प्लॉइटेशन हम जहल चुके हैं चमबा से शिमला पहुंचने में 14-15 घंटे जगते हैं हमारा इंप्लॉईट जो यहां पहुंचा है चमबा से पहुंचा है किनौर से हैं मंडी से हैं कांगडा से हैं हमेरपूर से हैं हुनना विलास्पूर पुलू बारा के बारा जिले यहां पर आपके सामने पहुंचे हुए हैं अगर समय से आप इसको देखें तो 15-15 घंटा का सफर करने के बाब जूद भी हम यहां पौने नौ के करीब गेट के पास खड़े हो गए थे नौ बजे एग्जेक्ट मैं पहुंच गया था जिसकी सूचना हमने पूलिस प्रशासन को भी CID को भी लिखित में भी दे दी थी बाब जूद इसके भी हमारी अंदेखी मिलने के लिए की जा रहे हैं अगर इस तरह का रवईया सरकार का है हैं तो हम भी अगर अंदेखी अपने सर्विसे बिगाडिंग करना शुरू कर दें कि पेशेंट को देखना छोड़ दें कोविड पिरियड हैं वहां हम अपनी सर्विसे ना दें तो ये सरकास्ता में सकती है कि कितना ज्यादा लॉस होगा